हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का CTH EDUCATION में। आज हम लोग नेस्टेड या लैडर इफ एल्स के सिंटैक्स के बेसिस पे एक प्रोग्राम को करेंगे और ये प्रोग्राम है आपका write a program to find greater between three numbers. तीन नंबर्स में कौन सा बड़ा है और कौन सा छोटा है उसका प्रोग्राम जो है आज हम लोग इसके आधार पे करेंगे और इसमें हम लोग यूज करेंगे नेस्टेड इफ एल्स का, क्योंकि प्रीवियस क्लास में हम लोग इसका जो है ना सिंटैक्स को देख चुके हैं, तो उसको उसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जिसके आधार पे हम लोग इस प्रोग्राम को करेंगे और इससे संबंधित और भी प्रोग्राम का हम लोग करके देखेंगे नेस्टेड और लैडर इफ एल्स के आधार पे। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि three numbers को चेक करना है कि कौन बड़ा है और कौन छोटा है। तो उसके जब हम लोग प्रोग्राम का शुरुआत करेंगे तो जब डिक्लेरेशन करेंगे तो उसमें तीन नंबर हम लोग ले लेंगे, ए बी और सी। अब यहाँ पे हम जो आपका हेडर का पार्ट्स है उसको हम यूज नहीं करेंगे, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि बहुत सारा प्रोग्राम हम लोग कर चुके हैं। तो hash include studio dot H और हैश इंक्लूड कोने डॉट एच आपको अंडरस्टूड है कि वो सारे प्रोग्राम में लाएगा, हम यूज नहीं करेंगे क्योंकि स्पेस कम पड़ेगा। ओके, तो हम लोग जो है ना सिर्फ एक्चुअल पार्ट्स को और वॉइड मेन से लेकर के देखेंगे। यहाँ से हम यूज कर रहे हैं वॉइड मेन, जहाँ से हमारा मेन बॉडी स्टार्ट हो रहा है फंक्शन का। अब यहाँ पे वॉइड मेन हो गया, तो वॉइड मेन के बाद हमको डिक्लेयर करना पड़ता है कि कौन-कौन से आप वैल्यू को इसमें यूज करना चाहते हैं, कौन-कौन से वेरिएबल आप यूज करना चाहते हैं और वो वेरिएबल किस टाइप्स का है। तो हम लोग को क्या करना है कि तीन नंबर को चेक करना है, तो तीनों नंबर इंटीजर ले लेंगे। तो यहाँ पे दे देंगे इंटीजर ए बी सी और यहाँ पे semicolon end of the statements हो गया। इस सेमीकोलन को एंड ऑफ द स्टेटमेंट्स कहा जाता है क्योंकि वो जहाँ भी लगता है उस स्टेटमेंट का अंत कर देता है। उसके बाद में एक हम लोग फंक्शन देखे थे क्लियर स्क्रीन, इसको हम लोग यहाँ पे यूज कर लेंगे। और इसके बाद ए बी और सी के वैल्यू को जो है ना हम लोग एंट्री करवाएंगे। हम लोग प्रिंटफ का यूज करके printf enter A comma B and C, यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं, आपको पहले से पता है कि जो कुछ भी आप लिखेंगे आपके स्क्रीन पे डिस्प्ले होगा। और स्कैनएफ से इसे हम लोग रीड कर लेंगे, परसेंटेज डी परसेंटेज डी और फिर परसेंटेज डी, तीन बार इसलिए क्योंकि तीन वैल्यू हैं A M percent B comma M percent C, तो तीनों वैल्यू को हम लोग क्या किए रीड कर लिए। ओके, अब क्या करेंगे, हमको कंडीशन यहाँ से चेक करना होगा कि कौन बड़ा है कौन छोटा है, जिसका हम लोग फ्लो चार्ट देख चुके हैं और इसका एल्गोरिथम भी देखे थे। अब यहाँ पे हम लोग प्रोग्राम में देखेंगे इफ, यहाँ पे कंडीशन लगा लेंगे और कंडीशन में लगाएंगे ए ग्रेटर देन बी, तो यहाँ पे दो रिजल्ट आएगा, या तो ट्रू नहीं तो फॉल्स, दोनों में कोई एक आएगा। तो ट्रू वाला पार्ट इफ में जाता है और फॉल्स वाला पार्ट एल्स में चला जाता है। अब यहाँ क्या है कि यहाँ पे कोई डिसीजन हमें नहीं मिल रहा है कि दोनों में से एक बड़ा तो है लेकिन तीनों में बड़ा नहीं है। तो तीनों में बड़ा करने के लिए हमें चेक करना पड़ेगा इसको सी से। हम मान के चल रहे हैं कि इफ़ वाला पार्ट्स में तो ये ट्रू होता है, तो ट्रू मतलब कि ये बड़ा है, तो ए को हम यहाँ पे चेक करेंगे। फिर से इफ़ के अंदर इफ़ हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। यही हो गया आपका नेस्टेड इफ एल्स. यहाँ पे ए ग्रेटर देन सी। अब इस इफ़ का जो यहाँ पे स्टेटमेंट होगा, यहाँ पे आपको लिखना होगा print F A is greater, क्योंकि आपको ए को जो है ना आप दोनों से चेक कर चुके हैं। देखिए ये यहाँ पे बड़ा हो गया, फिर यहाँ भी बड़ा हो गया, तभी दोनों का इफ़ पार्ट में यहाँ पे आया। और यहाँ पे आप जो है ना इफ़ के पार्ट्स में जो है ना इसको आप क्लोज कर लेंगे। अब इसका जो है ना इस एक इसका जो इफ़ होगा इसको हम यहाँ पे ले लेते हैं, इस इफ़ का यहाँ पे एल्स ले लेते हैं, नीचे नहीं दिखेगा तो यहाँ पे क्या कर लिया एल्स। और इसके एल्स में अगर ये कंडीशन ट्रू है तो ये बड़ा हुआ, अगर कंडीशन फॉल्स हुआ तो सी बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग एल्स में इसमें कर लेंगे print F C is greater. अब ये एल्स हमारा यहीं पे क्लोज कर देते हैं। आप सेम लाइन में क्लोज कर सकते हैं अगर सिंगल लाइन ऑफ स्टेटमेंट है, चाहे more than one line statement है तो सेम लाइन में आप करली ब्रेसेस ओपन और क्लोज कर सकते हैं। अब इस इफ़ का एल्स यहाँ पे आ गया और यहाँ पे ये क्लोज भी हो गया। अब जो ये इफ़ ओपन हुआ है इस क्लोज अभी तक नहीं हुआ है, तो यहाँ पे एक क्लोज हो गया और इस इफ़ का एल्स स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पे एल्स। अब क्या होगा, अगर ये कंडीशन ट्रू हुआ तो यहाँ पे जाएगा, अगर ये भी ट्रू हुआ तो ये फॉल्स, ये आपका बड़ा हो जाएगा, अगर ये फॉल्स हुआ तो सी बड़ा हो जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए ये यहीं पे फॉल्स हो जाता तो क्या होता, तो क्या जाता एल्स में, इसके एल्स में चला जाता। और फॉल्स होने का मतलब बी क्या हो गया, बड़ा हो गया। तो फिर बी को यहाँ पे चेक करेंगे इफ़ लगा करके, यहाँ पे इफ़ लगाएंगे और चेक करेंगे कि क्या बी बड़ा है सी से। अगर ये कंडीशन ट्रू हुआ तो बी बड़ा हो जाएगा, तो यहाँ पर लिख देंगे print F B is greater. अगर, और इसको यहाँ पे क्लोज कर देंगे। अगर ये कंडीशन फॉल्स होगा तो क्या होगा, इसका एल्स पार्ट में आ जाएगा और इसके एल्स में हम लोग लिख देंगे print F C is ग्रेटर। तो ये आपका हो गया कंप्लीट। और इस एल्स का यहाँ पे क्लोजिंग हो जाएगा। और एल्स को क्लोज करने के बाद यहाँ पे आप यूज कर लेंगे गेट सी एच फंक्शन, और यहाँ पे सेमी कोलन के बाद लास्ट में जो है ना मेन फंक्शन यहाँ पे ओपन हुआ तो मेन फंक्शन यहाँ पे क्लोज हो जाएगा। बस यही आपका प्रोग्राम हो गया। अब देखिए इसमें हम लोग क्या यूज किए हैं, नेस्टेड या लैडर इफ एल्स। देखिए यहाँ पे इफ के अंदर इफ आ गया है, फिर यहाँ पे एल्स के अंदर भी इफ आया हुआ है। तो जितना आपको यूज करना है प्रोग्राम के अकॉर्डिंग रिक्वायरमेंट्स है उतना आप यूज कर सकते हैं, और इसी को कहते हैं नेस्टेड या लैडर इफ एल्स। हम लोग कैसे प्रोग्राम को बनाया है, तीन नंबर को चेक करने का। यहाँ पे इफ लगाए, अगर ये कंडीशन ट्रू हुआ तो इसके इफ वाले ब्लॉक को एक्सिक्यूट करता है। अब यहाँ पे एक और कंडीशन पुट कर दिए कि क्या ए बड़ा है सी से, अगर कंडीशन ट्रू हुआ तो ए बड़ा हो गया, कंडीशन फॉल्स हुआ तो सी बड़ा हो जाएगा। फिर यहाँ पे ये हमारा ब्लॉक इफ कंप्लीट हो गया। लेकिन अगर यहीं पे गलती हो जाता है, ये फॉल्स हुआ था, तो इसके एल्स पार्ट में जाएगा, और एल्स में जाएंगे तो फिर से चेक करेंगे क्या बी बड़ा है सी से। अगर ये ट्रू हुआ तो बी ग्रेटर हुआ, अगर ये फॉल्स हुआ तो सी ग्रेटर हो गया। जैसा कि हम लोग इफ एल्स स्टेटमेंट्स का नेस्टेड इफ एल्स स्टेटमेंट का सिंटेक्स को देख चुके हैं। तो उम्मीद है कि आपको एक, आपको जो है ना ये प्रोग्राम क्लियर हो गया होगा। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद अंत तक वीडियो देखने के।